नमस्कार आदाब आज मैं आपको हुर्दु के मशूर और मारूफ प्रसिद व्यंकार तंज और मजा निगार जराब शौपत ठानवी का एक मजमून एक नशुद दो शुद सुना रहा हूं ये मजमून बढ़ती हुई आबादी पर एक अच्छा खासा तंज है और सच तो ये है कि अगर इस बढ़ती हुई आबादी पर हमने गवर ना किया तो जो कुछ शौकत ठानवी ने शायर मजाख में लिखा है वो कहीं सच ना हो जाए आईए सुनते हैं सौकत ठानवी का मजमून एक नशुद दो शुद दुनिया के आबादी इस तेजी से और इस होलनाग तरीख पर बढ़ रही है कि दूसरे सितारों की तलाश को हम गयर जरूरी नहीं समझते हैं आबादी को दूसरे सितारों में बसाने की जल्द से जल्द कोशिश ना की गई तो इस दुनिया में इनसान कीरों की तरह तले उपर कुल बलाते नजर आएंगे और वो अपनी इनसानियत को लाग चाहें बगर बरकरार ना रख सकेंगे बाद मुमालिक तो इस अफ़ाईश नसल से इस कदर हवास बाखता है कि उनके जिम्मेदार लोग साहबाने आवलाद के कदमों पर सर रखते पिर रहें ये खुदा के वास्ते अब इस दौलते आवलाद से माला माल होना तर्क कर दीजिए और इस दुनिया के हाल पर रहम खाईए इसके इलावा वो जीने वालों से जिन्दगी के दिन तो पूरे कर चुके हैं बगर खामखा जीते चले जा रहे हाँ जोड़ कर अर्ज करते हैं कि तिबलो औ काबा अपनी बुदरगान शफकत से काम लेकर अब लिल्ला मर जाएए किसी तरह दाईए अजल को लब बैक कही भी चुकी है मलकुल मौत अगर आपको भूल गया तो खुद उसको अपनी तरफ मतवज्ज़ कीजिए हम आपके ऐसान मंद होंगे नहायत धूम धाम से जनाजा उठाएंगे नहायत शांदार मजार पूर नूर बनाएंगे उस पर फूल चड़ाएंगे देखियो तो सही जरा मरकर के हम आपके इस ऐसान अजीम से किस तरफ सो वगदोश होते हैं वकर ये बोड़े लोग ये कहकर टाल देते हैं कि अच्छी बात है हम इस पर गवर करेंगे आज मौलक में तो ये भी तैय किया जा रहा है कि गटल करने को आपकानूनें जर्म न समजा जाए और कातिल को बजाए गर्दनजनी समझने के नसले इनसानी का मोहसन समझा जाए कि उसने आबादी का तना 측ा कायम रखने की कोशिश में कतल का रटिकाव करके एक कारेखेर किया है और कातिर के लिए कानून ने जो सजाय मुकर्ण की हैं उन लोगों को दी जाएं जो आबादी में इदाफा करने से बाद नहीं आते अगर सूरत हाल इसी तरह मखदूश रही तो वो दिन दूर नहीं है जब आउलाद पैदा करने वाले वालदैन को या दोनों में से जिस पर ये जिर्म साबित हो कि ज्याद्ती उसकी तरह से थी फांसी पर लटका दिया जाए All India Medical Conference के सदर मिस्टर करूना करन ने ये तजवीज पेश की है कि भारत में इस काते हमल यानी आबोर्चन को जर्म ना समझा जाए बलकि उसकी आम अज़ादत होना चाहिए मिस्टर करूना करन ने मुझे बताया है कि जापान में भी इस काते हमल की आम अज़ादत है इसलिए कि आबादी का तनासुब और तनाजुन इसी तरह काइम रह सकता है वो लोग नसले इंसानी के बत्तरीन दुश्मन और इंसानियत के घड़ार है जो ना कुछ समझते हैं ना कुछ हिसाब लगाते हैं पस धड़ा अधड़ बच्चे पैदा किये चले जाते हैं मिस्सर करूना करण ने ये भी तज्वीज पेश किये कि तीन बच्चों की पैदाईश तक तो खेरम चुक रहें गया मकर चौथे बच्चे की पैदाईश पर टैक्स लगा देना चाहिए और हर बच्चे पर टैक्स दुगना और चौगना होता चला जाएगा अभी रोक थाम की इप्तिदा है कि सिर्फ टैक्स लगाने की तख्रीज पेश की गई है अगर इस पर पाबंदी के बावजूद लोग नमाने और आबादी में इदावा करने से बाज ना है तो ये भी होगा कि किसी किया बच्चा पैदा होने की मुख्बिरों ने सी आईडी को ख़बर पहुचा दी तो पुलिस वारंट लेकर आ मौजूद हुई कि हमको मालूम हुआ है कि तुमसे सहाभे आउलाद होने का जर्म सर्जद हुआ है लहादा चलो थाने उन हज़रत को ठाने ले जाकर तो चार बेद रसीद किये जाएंगे और रोज रामचे में लिख दिया जाएगा कि मुल्जम ने अपना जर्म का इकबाल किया लहादा मुझरिम को जो आदी मुझरिम ना था बलके पहली तफाही गल्ती सर्जद हुई थी उससे इस वादे पर के आएंदा वो यह हरकत ना करेगा चार बेद मार कर रहा कर दिया गया लेकिन अगर उनके पिर बच्चा पैदा हो गया तो मामला अदालत तक पहुंच जाएगा और अदालत उनको तीन माह कैद बामुशकत की सदा देगी तीसरे बच्चे की सदा छे माह से एक साल तक हो सकेगी और अगर चौथा बच्चा हो गया तो मामला सेशन के सुपर्थ कर दिया जाएगा अब सेशन जज़ उनको उमर कैद की सदा दे या सदा मौत ये अदालत की मर्ज़ी परे बहर सूरत उनको पांच में बच्चे के लिए आजाद न छोड़ा जाएगा ये तो हुई सदा है मगर उम्मीत है कि कुछ इनामाप और खिताबाद भी इस सिलसले में तक्सीम हुआ करेंगे ताकि नसल कुशी की होसला अफ़जाई होती रहे मसलां दर्बार में किसी को पद्म शिरी का तमका अता करते हुए बयान किया जाएगा कि वो देवी हैं जिनको आवलाद का बहुत शौप था नगर मुल्क की खिदमत को मामता पर मंगदम समझते हुए इस देवी ने यके बाद दीगरे चार हमले स्कात कराए इस तरह खुद अपनी सिंदेगी को भी खत्रे में डाला घरवालों की नाराजगी और शोहर की खवगी बरदास्त की दर्टी सेवा से मूना मोडा ऐसी देवियां हमारी हर मुबारक बाद की मुस्तहिक है लिहाज़ा इनको पद्वूष्री का खताब दिया जाता है इसी तरह किसी महाशे को भी पद्वूष्र का खताब देते हुए इलान किया जाएगा कि भारत माता के सपूत ने धरती की सेवा में बर्चर का हिस्टा लिया है इसने एक के बाद दूसरी और दूसरी के बाद तीसरी शादी की और तीनों बेवियां कुमारी ही मर गई इस तरह इस बहादर सपूत ने ये थाबित कर दिया कि अगर आदमी कानून का इहतराम सीख ले और फर्स की एहमित का अंदादा करे और दुनिया की कोई ताक उसको अदाई गिये फर्स दे रोक नहीं सकती हमको उमीद है कि दूसरे लोग भी इसकी मिसाल सामने रखेंगे इसने अपने को हर तरह से इस एजास का मुस्तहिक साबित कर दिया है किस्सा दरसल ये है कि दुन्या की गुंजाईश मेदूद है रोजी मेदूद है रोजी के जराय मेदूद है जो बच्चा पैदा होता है वो खाली हाथ पैदा हो जाया करता है अगर डीज, डस, बीज, गज, जमीन लेकर पैदा हुआ करे अपने हिस्से का गल्ला लेकर पैदा हुआ करें अपने पहले के कपड़े लेकर पैदा हुआ करें अपनी खुराक के मवेशी लेकर पैदा हुआ करें तो नहाएट शौक से पैदा हो दुनिया वाले उसका खेर मगदब करेंगे उसको खुशामदीत कहेंगे और सही मानों में उसकी आउभगत करेंगे वगर साहब हाल ये है कि बर्खुरदार की पैदाईश नया बार साबित हो कि एक नशुद दो शुद अब उनके रहने के लिए भी अपने पैर समेट कर जगा निकालिया उनको खिलाने के लिए अपना पेट काट कर अपनी ही रोटी से हिस्सा बाती है उनको पहनाने के लिए अपनी ही आस्ती में से कपड़ा बचाई है तो आखिर बढ़ते वे बार की ये दुनिया कब तक मुतमहिल हो सकती है हम तो लाख ही कहें कि जो पैदा होता है वो अपनी किस्मत साथ लाता है मगा वाक्या ये है कि वो हमारी किस्मत का हिस्सरदार बनकर रहता है और हमारे लिए मुसीबत साबित होता है बढ़ती हुई आबादी के मसले को हल करने की तदाबीर पर सभी गोर कर रहे है कहीं इस आबादी की आबादकारी के लिए नए सितारे ढूले जा रहे है कहीं तरह तरह की हलाकत की ओफरें हिजाद हो रही है कि ये हाइडरोजन बम फेका जाए तो इतने आदमी मर सकते है ये एटम बम रसीत किया जाए तो इतनी जाने जाय हो सकती है ये गैस प्हेला ही जाए तो इतना जानी नुक्सान हो सकता है अगर फिजाई अड़ों से आतिशी शीशा दिखाया जाए तो इतने मुलक फर्ष से उर जाएंगे साइंस की तरक्यों का राज इसमें नहीं है क्यूित अपने अद्म अपने अलूम की इंतहा पर पहुंचकर जिण्दगी के हकुद्ध हासल कर ली है बलकि इनसान का इंतहाई कमाल सिर्फ ये रह गया है क्यूद मौत की नई तरकीव движ दर्याफ्त कर ली है और वो अपनी मिराज़ पर पहुंच कर ज्यादा से ज्यादा अगर कुछ बज सका है तो मलकुल मौत से बचाने का कोई गर उनको नहीं आता जिन्दगी से निजात दिलाने और बहुत से हमकिरार करने के लिए बड़े कमाल उनको आते हैं यह थी और यह था रादर छोटा का मजमून शौकत्थानवी का एक ना शुद दो शुद अतलब एक ना हुए दो हुए